बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं Silk Road. हमने जाना है कि एक ऐसी ढलान पे आ गया है लेखक जहाँ पे क्या है, एक बर्फ की तह है, पट्टी है। चलो जानते हैं कि यहाँ से बाहर कैसे आएगा, इस ढलान को पार कैसे करेगा लेखक। The snow didn't look too deep to me. जो बर्फ थी मुझे ज़्यादा गहरी नहीं लग रही थी। But the danger wasn't its depth, पर जो खतरा था वो उसकी गहराई नहीं थी। Daniel said, so much as its icy top layer. तो डैनियल ने बताया कि उस बर्फ़ की गहराई खतरा नहीं है, उस बर्फ़ की क्या है, जो बर्फ़ की जो ऊपर की लेयर है, परत है, वो खतरा है। If we slip off, अगर हम फिसल गए, the car could turn over, तो जो कार है वो उलट सकती है। ही सजेस्टेड, इस बात का सुझाव दिया डैनियल ने। As we saw, Tetsan grab handfuls of dirt and fling them across the frozen surface. और हमने क्या देखा कि तेत्सान ने पकड़ा है मुट्ठी भर मिट्टी को और उसने छितरा दिया है उस मिट्टी को उस जमे हुए सरफेस पर। We both pitched in, हम दोनों भी उस कार्य में शामिल हुए। When the snow was spread with soil, जब उस बर्फ के ऊपर क्या हो गया था, फैल गई थी मिट्टी। Daniel and I stayed out of the vehicle to lighten Tetsan's load. तब डैनियल और मैं गाड़ी से बाहर ही रहे। बाहर क्यों रहे? क्योंकि हम हल्का करना चाहते थे टेटसान के भार को। तो बच्चों यहाँ पे हमने क्या-क्या शब्द पढ़े हैं, चलिए रिवाइज करते हैं। देखिए, सबसे पहला है डेंजर यानी कि खतरा, फिर है डेप्थ मतलब गहराई, स्लिप ऑफ मतलब फिसल गए, टर्न ओवर मतलब उलट जाना, सजेस्टेड यानी कि सुझाव दिया, ग्रैब यानी कि पकड़ना, हैंडफुल्स मतलब मुट्ठी भर, डर्ट मतलब मिट्टी या फिर धूल, फ्लिंग मतलब छितराना, फ्रोजन मतलब जमा हुआ, पिच्ड इन मतलब शामिल हुए और स्प्रेड मतलब फैलना या फिर फैलाना। He backed up and drove towards the dirty snow. उसने क्या किया, गाड़ी को पीछे लिया और फिर वो उस गंदी सी स्नो की तरफ चलने लगा। Eased the car on to its icy surface and slowly drove its length without apparent difficulty. और फिर क्या किया, उस बर्फ की तह पर क्या हुआ, धीरे धीरे वो कार को ले गया बिना किसी प्रत्यक्ष कठिनाई के। टेन मिनट्स लेटर, दस मिनट बाद, we stopped at another blockage. हम एक और अवरोध पे आके रुक गए। Not good sir, Tetsan announced as he jumped out again to survey the scene. और तेत्सान जब बाहर निकल रहा था ना सर्वे करने के लिए, सर्वेक्षण करने के लिए उस सीन का, तब उसने कहा कि अच्छा नहीं है सर।
This time he decided to try and drive round the snow. इस बार तेत्सान ने कोशिश की कि वो स्नो के बाहर से ही, उसको पूरा पार करने की बजाय स्नो के बाहर बाहर से ही पार कर पाए। तो बच्चों यहाँ पे हमने क्या-क्या वर्ड्स पढ़े हैं देख लेते हैं। चलिए, सबसे पहला है लाइटन। लाइटन मतलब हल्का करना। अपरेंट मतलब प्रत्यक्ष या फिर स्पष्ट। डिफिकल्टी यानी कि कठिनाई। ब्लॉकेज मतलब अवरोध या फिर बाधा। सर्वे मतलब सर्वेक्षण करना या फिर निरीक्षण करना। डिसाइडेड मतलब फैसला किया। The slope was steep and studded with major rocks, but somehow Tetsan negotiated them. His four-wheel drive vehicle lurching from one obstacle to the next. अब वो जो ढलान थी वो कैसी थी? वो सीधी ढलान थी एंड स्टडेड, और उस ढलान में जड़े हुए थे बहुत बड़े पत्थर। बट समहाउ, पर किसी तरह तेत्सान ने नेगोशिएट किया उनको, यानी कि नेगोशिएट करने का मतलब वैसे तो होता है समझौता करना, पर यहाँ पे नेगोशिएट का मतलब है पार किया किसी तरह उनको। हिज फोर व्हील ड्राइव, उसका जो पूरा वो चार पहियों का वाहन था वो क्या कर रहा था? लर्च कर रहा था, झटके खाते हुए चल रहा था। From one obstacle to the next, एक बाधा से होते हुए दूसरी बाधा की ओर। In so doing he cut off one of the hairpin bends, और ऐसा करने में उसने क्या कर दिया, एक हेयर पिन बेंड, क्या होता है, सड़क का जो दूसरा मोड़ होता है ना, उसको कट ऑफ कर दिया। Regaining the trail further up where the snow had not drifted, और फिर वो रीगेन कर गया, यानी कि वापस से पहुंच गया उस रास्ते पर जहां पर स्नो ने क्या नहीं किया था, ड्रिफ्ट नहीं किया था, स्नो का ढेर नहीं था। I checked my watch again as we continued to climb in the bright sunshine. मैंने वापस से अपनी घड़ी चेक करी, क्यों? क्योंकि हम चढ़ाई कर रहे थे उस चमकदार सूरज की रोशनी में। तो बच्चों हमने यहाँ पे क्या-क्या शब्द पढ़े हैं देखिए, रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है स्लोप यानी कि ढलान, फिर है स्टीप यानी सीधी ढलान, स्टडेड मतलब जड़ा हुआ, नेगोशिएटेड मतलब पार किया, लर्चिंग मतलब झटका खाते हुए, ऑब्स्टिकल मतलब बाधा, हेयर पिन बेंड्स मतलब सड़क का दोहरा मोड़, रीगेनिंग मतलब पहुंचते हुए, ट्रेल मतलब रास्ता, ड्रिफ्टेड मतलब ढेर लगा था, ब्राइट मतलब चमकदार।
We crept past 5400 meters and my head began to throb horribly. हम पार कर गए 5400 मीटर्स की ऊंचाई को और फिर जो मेरा सर था वो थ्रॉब करना, दर्द करना शुरू हुआ हॉरिबली, भयंकर रूप से। I took, took gulps from my water bottle. मैंने अपने पानी की बॉटल से कुछ घूंट भरे, which is supposed to help a rapid ascent. और क्यों पानी भरे? क्योंकि ये माना जाता है कि ये पानी के जो घूंट है वो मदद करते हैं रैपिड एक्सेंट में, उस तेज़ चढ़ाई में, यानी कि तेज़ चढ़ाई के कारण आपका सर दर्द नहीं होता इसमें। We finally reached the top of the pass at 5515 meters. हम क्या कर गए बच्चों, जो दर्रा था उसके शिखर पे पहुंच गए और वो शिखर कितनी हाइट पे था, 5515 मीटर्स की हाइट पे था। It was marked by a large cairn of rocks festooned with white silk scarves and ragged prayer flags. अब हमें कैसे पता चला कि भाई हम उस दर्रे के शिखर पे पहुंच गए? क्यों? क्योंकि इसको मार्क किया गया था बहुत बड़े कैरन ऑफ रॉक से, मतलब चट्टानों के समूह से, जिनके ऊपर तोरण लगाए हुए थे, सजाया गया था जिनको वाइट सिल्क स्कार्फ से और फटे हुए प्रार्थना करने वाले झंडों से। We all took a turn round the cairn, और हमने क्या किया, हम सब उस कैरन से थोड़ा मुड़ गए। In a clockwise direction, clockwise दिशा में, एज इट इज ट्रेडिशन, जैसा कि क्या है, प्रथा है, परंपरा है, यानी कि हम सब उस, अ, पत्थरों के समूह के आसपास क्लॉकवाइज दिशा में घूमे। And Tetsan check the tyres on his vehicle, और फिर तेत्सान ने जो टायर्स थे उनको चेक किया अपने व्हीकल के। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए, हम पढ़ लेते हैं उन्हें। थ्रॉब यानी कि दर्द करना, हॉरिबली मतलब भयंकर रूप से, गल्प्स मतलब घूंट, रैपिड मतलब तेज या फिर तीव्र, एक्सेंट, एसेंट मतलब चढ़ाई, कैरन ऑफ रॉक्स मतलब चट्टानों का समूह, फेस्टून मतलब तोरण या फिर सजाए गए थे, रैगेड मतलब फटा पुराना, डायरेक्शन यानी कि दिशा। He stopped at the petrol tank and partially unscrewed the top. अब तेत्सान कहाँ पे रुका? एक पेट्रोल टैंक पे रुका और उसने आंशिक रूप से खोल दिया जो टॉप था उसको, पेट्रोल टैंक के टॉप को, which emitted a loud hiss. और उस पेट्रोल टैंक ने क्या किया? निकाली एक जोरदार हिस की आवाज़, सिसकारने की आवाज़। The lower atmospheric pressure was allowing the fuel to expand. अब बच्चों जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर था, वायुमंडलीय दबाव था, वो कम था, इसके कारण वो जो ईंधन था वो एक्सपेंड हो रहा था, फैल रहा था।
It sounded dangerous to me, और वो जो आवाज़ आई थी ना वो मुझे खतरनाक लगी। Maybe sir, Tetsan laughed, but no smoking. तो तेत्सान ने हंसते हुए कहा शायद सर ये खतरनाक है, पर आप स्मोकिंग ना करें, धूम्रपान ना करें। My headache soon cleared as we careered down the other side of the pass. और जो मेरा सरदर्द था ना बच्चों, वो ठीक हो गया जब हम करियर डाउन किए, यानी कि तेजी से नीचे की ओर गए उस दर्रे के दूसरी तरफ। तो यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देख लेते हैं। सबसे पहला है ट्रेडिशन मतलब प्रथा या फिर परंपरा। पार्शली मतलब आंशिक रूप से। अनस्क्रूड यानी खोला, एमिटेड यानी कि निकाला। हिस मतलब सिसकारना। एटमॉस्फेरिक, ये बच्चों आगे क्या होगा? एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर मतलब वायुमंडलीय दबाव। एक्सपेंड मतलब फैलना। डेंजरस मतलब खतरनाक। लाफ्ट यानी हंसा। स्मोकिंग मतलब धूम्रपान। स्मोकिंग का मतलब वैसे क्या है भाई, धुआं उठना है ना, पर यहाँ पे स्मोकिंग मतलब धूम्रपान। करियर डाउन मतलब तेजी से नीचे गए। It was two o'clock by the time we stopped for lunch. और जब हम दोपहर के भोजन के लिए रुके तब तक दिन के दो बज गए थे। We ate hot noodles inside a long canvas tent. और हमने गर्मा गर्म नूडल्स खाए एक लंबे से कैनवास टेंट के अंदर। Part of a work camp erected beside a dry salt lake. और ये जो टेंट था वो क्या था? हिस्सा था एक वर्क कैंप का जो कि इरेक्टेड था, जिसका निर्माण किया गया था एक ड्राई सॉल्ट लेक के पास, एक सूखी नमक की लेक के पास। The plateau is pockmarked with salt flats and brackish lakes, vestiges of the Tethys Ocean which bordered Tibet before the great continental collision that lifted it skyward. तो बच्चों लेखक बता रहा है कि ये जो प्लेटू है, ये जो पठार है, वो पॉकमार्क है, मतलब उसके ऊपर जगह-जगह निशान पड़े हुए हैं सॉल्ट फ्लैट्स के, मतलब नमक की परत के, एंड ब्रैकिश लेक्स और खारी जो लेक्स है उनके, यानी कि इस पठार पर जगह-जगह नमक की परत है और खारी लेक्स हैं। वेस्टेजेस ऑफ टेथिस ओशन, और ये सब क्या है? निशान है उस टेथिस ओशन के, विच बॉर्डर्ड, विच जो क्या करता था, जो सीमा पर था तिब्बत के। कब सीमा पर था? इससे पहले कि वो कॉन्टिनेंटल महाद्वीपीय टक्कर होती, जिसके कारण क्या हुआ, वो ऊपर उठ गया आकाश की तरफ। This one was a hive of activity. और ये जो सॉल्ट लेक थी वो क्या था, एक काम करने वालों का, काम करने वालों को वहाँ पे समूह था गतिविधियों का। मैन विद पिक एक्सेस, आदमी पिक एक्सेस लिए, एक प्रकार की कुदाल लिए, एंड शवल्स और बेलचा लिए, trudging back and forth in their long sheep skin coats. ये आदमी क्या करते, पैदल चलते आगे पीछे होकर, यानी इधर जाते फिर उधर जाते फिर वापस इधर आते, अपने उस लंबे शीप स्किन, उस चर्म पत्र के कोट्स को पहने हुए, एंड सॉल्ट एनक्रस्टेड बूट्स, और ऐसे जूते पहने हुए जिनके ऊपर भी नमक की परत थी। तो बच्चों यहाँ पे हमने क्या-क्या शब्द पढ़े हैं, रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है इरेक्टेड। इरेक्टेड मतलब निर्माण किया। प्लेटू मतलब पठार। पॉक मार्क्ड मतलब जगह जगह निशान पड़ा हुआ। सॉल्ट फ्लैट्स मतलब नमक की परत। ब्रैकिश यानी कि खारा। वेस्टिजेस मतलब निशान। बॉर्डर्ड मतलब सीमा पर था। कॉन्टिनेंटल यानी कि महाद्वीपीय। कोलाइजन यानी टक्कर। लिफ्टेड यानी कि उठाया। स्काईवर्ड मतलब ऊपर की ओर या फिर आकाश की ओर। हाइव यानी काम करने वालों का समूह या फिर इकट्ठा करना। एक्टिविटी मतलब गतिविधि या फिर कार्यकलाप। पिक एक्सेस क्या होता है? पिक एक्सेस होती है एक प्रकार की कुदाल। All wore sunglasses against the glare as a steady stream of blue trucks emerged from the blindingly white lake laden with piles of salt. अब ये जो सारे आदमी थे उन्होंने सनग्लासेस पहने हुए थे, धूप के चश्मे पहने हुए थे, उस उग्र प्रकार से बचने के लिए एज अ स्टेडी स्ट्रीम। क्यों? क्योंकि एक स्थिर जो प्रवाह था उस ब्लू ट्रक्स का वो उभर रहा था ब्लाइंडिंगली वाइट लेक से, चकाचौंध कर देने वाली उस सफ़ेद लेक से जो कि लेडन थी, भरी हुई थी सॉल्ट के पाइल से, सॉल्ट के ढेर से। तो बच्चों यहाँ पे हमने क्या-क्या शब्द पढ़े हैं देखिए। सबसे पहला है शवल्स यानी कि बेलचा, ट्रडिंग मतलब पैदल चलते हुए, शीप स्किन मतलब चर्म पत्र, सनग्लासेस मतलब धूप का चश्मा, ग्लेयर यानी चमक या फिर उग्र प्रकाश, स्टेडी मतलब स्थिर, स्ट्रीम मतलब धारा या फिर प्रवाह, ब्लाइंडिंगली मतलब चकाचौंध, लेडन मतलब भरा हुआ। तो बच्चों लेखक ने उस सॉल्ट की उस लेक के बारे में बत-, बताया जहाँ पे आदमी काम कर रहे हैं, उन्होंने चश्मे पहने हुए हैं, बूट्स पहने हुए हैं और चर्म पत्र के कोट्स पहने हुए हैं। अब आगे लेखक ने क्या-क्या देखा जानेंगे हम अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।